भीर के बीच घिरी दिखाई दे रही इन दो महिलाओं पर आरोप है कि ये दुकान के बाहर रखे चायपत्ती के कट्टे चोरी करकर भाग रही थी। इसी दोरान दुकांदारों ने जब पता किया कि किसी ने भी महला को चाय के कट्टे नहीं बेचे, जिसके बाद दुकांदारों ने दोनों को पकड़ लिया, जब CCTV फुटेज चेक किया तो उसमें महलाएं साफ तौर पर चाय पत्ती के कट्टे चुप चाप उठा कर जाती महला चोरों को पकड़े चाने की पूरी खबर माकेट में फैल गई, जिसके बाद दोनों महलाओं को देखने दुकां के आगे भीड सी जुट गई, दिन दहाडे चोरी की घटना सामने आने से दुकांदार भी नाराज दिखाए दिए गर्दवारे के पास से तो ये कहां की रहने वाली बता रही है और को नहीं है और गर्दवारे के पास से उठा के लिए एक दुसरे दुकांदार ना दे क्या तब बात बढ़ी और इनको पकड़ रखा है पूरा मामला गोहाना का है जहां पुरानी सबजी मंडी में दुकांदारों ने आरोपियो को बकड़ लिया था दुकांदारों की माने तो ये पहना मौका नहीं है जब महिला चोरों की दुकां के बाहर से सामान चोरी किया हो बल्कि दो से तीन दिनों में इस तरह की वार्दादें होती रहती है लेकिन आज जब महला चोर पकड में आ गई है तो सभी ने पुलिस को सूचना दी और अपनी भडास निकाली पुलिस ने मौके पर जाकर CCTV पुटेज चेक किया और दुकानदारों की शिकायत पर आरोबी महलाओं पर केस तरश कर लिया और अपने साथ खाने ले गई पुलिस ने चोरी की शिकायत पर मामला दर्श करते हुए जान शुरू कर दी है दोनों महलाओं का चायपती का कटा सिर पर ले जाते हुए CCTV में जाती हुई नजर आ रही है गोहाना से सुनील जिंदल पंजाब के स्ट्री टीवी हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद